हलो दोस्तो आज मैं आपको इर्वी कुलम नेशनल पार्क के बारे में बताने जा रहा हूँ जो कि मुनार सहर से 10 क्यूमिटर के दूरी पर पड़ता है ये ये केरला में पड़ता है अगर आप कभी इस पार्क में कभी घुमने आते हैं तो मैं इस पर एक वीडियो बना चुका हूँ आप जाके इस पर आई बटम पर जाके लिंक देख सकते हैं चलिए वीडियो सुरू करते हैं देखें जंगले बकरी ये नजारा है या ये मुझारा है ने अभी तक कभी जंगले बखरी कभी देखा नहीं हूँ ये डर भी लगता है इसे से तो मार ना दे ज़ते हैं और किसका के ड़ लहता है पीछे का भी आपको नगया देखा दर हम पहाद, बादर रहा इस तरह का स्वीन है बादर अधियाब दो मेरे पीछे देखर देखिए बाकरफ हो इस पानिया भी पानिया भी पानिया भी प्रेसर भी करने पर बहुत जादा यहाँ पी आपके आपके पूल के पास है इस तो आप देखे पूल के पास है मेरे उपर में डर भी लग रहा है काई मान में देख रही है इच्छे हमारे पहार भी है देखे इस तो आप पहार का पहार का कर दो कर दो पहार कर दो झाल झाल यह जो आप भीव जो देख रहे हैं यह इर्वी कुलम नेशनल पार्क से आगे की है आप इर्वी कुलम नेशनल पार्क से 10 km आप आगे जाते हैं उसके सामने से यह रोड गई है इर्वी कुलम नेशनल पार्क से रोड गई हुए अगर आप 10 कुम्मिटर आगे जाते हैं तो आपको अच्छा व्यू देखने को मिलेगा, वहां पे अच्छा पहारी है, पहारी एरिया भी है, इससे भी ज्यादा उचाई पे आप जा सकते हैं, 10 कुम्मिटर आगे हैं, आगे कभी मैं आपको वीडियो में देखा रहता हूं, वहां करके आए, यह जो टी का जो पेर है आप देखिए जिसको हम लोग बोलते है हिंदे माई चाय पाती का पेर जो देखिए कैसा भाए रहा है तो जर से लेकि जर भी आपको दखा रहे हैं किस तरह का जर होता है जर भी इस तरह लगा कुछ भी लिया हूँ तो आप देखिए किस तरह से लग रहा है देखने में के बहुत ही खुबसूद लग रहा है देखने में अब दूर दूर तो देखिए इस इचाय का भगान ही भगान आपको नजार आ रहा है अजया सब्सक्राइब के अलावा यहां पर कुछ भी निज ने सांती बातबरन यहां पर है जो चायपती का जो पेर देखे किस तरह से जनको भी अगर नहीं मालूम है कि चायपती का पेर कैसा होता वह देख लैं इस तरह का इसका पत्ता होता है एक सिनेमेटिक सोट लिया हूँ उसे आप देखे कैसा बना है अगर आपको यह सिनेमेटिक सोट पसंद आये तो प्लीज कॉमेंट करके मुझे बता है मैं वीडियो के यहीं पर लास्ट कर रहा हूँ वीडियो कैसा बना है प्लीज कॉमेंट करके मुझे बता है और हाँ जो भी भाई लोग मेरे वीडियो को लाइक ने किये प्लीज लाइक कर दे चैनल को सस्क्राइब कर दे बेल वाली घंटे को जोब बजा दे क्योंकि इसी तरह के मैं वीडियो लाता रहूंगा आपके लिए